मुहावरा, दिल बाग बाग होने पे वाक्य बनाना था। और बेटा, इतना बेशरम वाक्य जो तूने लिखा है ना, अगर मैंने स्कूल की प्रिंसिपल को बता दिया ना, तेरे को ऐसा रफा दफ़ा करेगी स्कूल से कि कहीं किसी जगह के लायक नहीं रहेगा तू। तू लिख रहा है मिश्रा सर का प्रतिदिन सुपर्णा मैडम को देखकर दिल बाग बाग होने लगता है। बेशरम, अपने टीचर्स के बारे में ऐसी गंदी सोच। और अगला मुहावरा, जी खट्टा होना। जी खट्टा होने का मतलब होता है मन में विराग पैदा होना। और तू लिख रहा है, मम्मी की तली हुई पूड़ियाँ खा के मेरा जी खट्टा होने लगता है। हैं? आ लगाऊँ तेरे कान के नीचे। नहीं बता कितने अंक की प्राप्ति हुई थी तुझे, हैं? पिछली परीक्षा में मात्र पाँच, पच्चीस में से। बेशरम, बेही, ओए, चंचल मन की लड़की, एक स्थान पर स्थिर होकर नहीं बैठ सकती है क्या? कभी इधर, कभी उधर। क्या मतलब फ़ंक्शन फ़ंक्शन आ रहे हैं उसके नृत्य के अभ्यास के लिए नीचे जाना है? मैं किधर जाने की अनुमति नहीं दूँगी। और अगर ज़्यादा बोलेगी ना, उल्टे हाथ के ऊपर लोहे का स्केल दूँगी। हाँ भाई, तू किस लिए खी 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 कर रहा है? क्या कारण है तेरे प्रफुल्लित होने का? चुटकुला सुना दिया मैंने कोई? नहीं, कान के नीचे ऐसा लगाऊँगी ना कि दिन के समय सितारे दिखने लगेंगे। बेटा, कहाँ अंक नहीं दिए तुझे? किधर कम दे दिए? इस प्रश्न में तुझसे परिणाम का संधि विच्छेद पूछा था। उत्तर था, परि, छोटी की मात्रा, जमा नाम। तू देख, तू क्या लिख रहा है? तूने लिखा है परिण जमा आम। है? ज़्यादा आम खा लिए? माता जी ने ज़्यादा।